आज हम फिर से एक बार आप लोगों के लिए लेकर आ गया हूँ नया वीडियो। इस वीडियो में बताने वाले हैं एक साल और दो साल के बच्चों को फराक कैसे बनाते हैं। कटिंग से लेकर स्टिचिंग तक फुल डिटेल बताएँगे, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो ये कपड़ा ले लिए हैं, लाइनिंग एक मीटर एक मीटर मेन कपड़ा लिया हूँ। उसके बाद लाइनिंग को इस तरह से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद स्ट्रेट निशान मार के आप उसको कट कर दीजिए ऊपर वाले हिस्से को। उसके बाद लेंथ आप कितना योग आप लगाएँगे उसके ऊपर वाले, उसके लिए आप मार्क कर सकते हैं। ये हमारा मेजरमेंट है, सोलह इंच लेंथ का फ्रॉक बन रहा है। इसका चेस्ट है ट्वेंटी टू इंचेस, तो हमने सात इंच का ऊपर वाले योग लिया है। इसको मार्किंग कर लेते हैं अच्छी तरह से। आप भी चौक से ऐसे मार्किंग कर ली। ऊपर में दो पट्टी लगेंगे, इसमें स्लीवलेस रहेगा ये फ्रॉक। लास्ट में बताऊंगा कौन सा फ्रॉक है, उसका भी स्क्रीनशॉट लास्ट में हम बता देंगे। ये हमने कट कर लिया है उसको सात इंच ऊपर वाले पल्ले को, ठीक है। दो पल्ले को एक साथ ही कट कर दीजिए क्योंकि स्लीवलेस ही होने वाला। ये बचा हुआ लाइनिंग को बीच से आप काट लीजिए। ये काट करके हमने साइड में रख लिया। अब लेते हैं मेन कपड़ा। मेन कपड़ा का भी जितना लेंथ है आप सात इंच ऊपर वाले हिस्सा का मेजरमेंट छोड़ करके आपको इसको कट करना है। पहले बॉडी कट कर लेते हैं, जो हमने सात इंच का काटे हैं उसका बॉडी कट कर लेते हैं। ये बॉडी हमने काट लिया है, उसको इसको साइड में रखेंगे। अब इसका लेंथ कितना है, सात इंच जो हमारा ऊपर का हिस्सा छोड़ के उसके बाद लेंथ का मेजरमेंट लेंगे इसको। लेंथ हमारा टोटल सोलह इंच का लेंथ बन रहा है क्योंकि एक से दो साल के बच्चे का ये फ्रॉक बन रहा है, इसीलिए हमने इसको मार्किंग कर लिया, दोनों पल्ला एक साथ काट लिया। अब इसको साइड में रखेंगे। अब नीचे की फ्रिल्स के लिए साढ़े चार इंच का पीस कट करना है।
साढ़े चार इंच का कट कर लेना आपको। उसको बैठा करके एक और पल्ला कट कर लीजिए। जैसा मैं कट कर रहा हूँ, ऐसा भी आप लोग कट कर सकते हैं अपने घर में और आराम से सिल सकते हैं। अब कटिंग हो चुका है मेरा, अब आइए सिलना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लाइनिंग अटैच करेंगे, जो ऊपर वाले का हिस्सा हमने कट किया था सात इंच का योग, ये हमारा रेडी हो गया है। उसके बाद नीचे वाला पल्ला को फ्रिल्स जो हमने कट किया है उसमें गैदरिंग डाल देना है। देखिए किस तरह से गैदरिंग डाल रहा हूँ। ये छोटे वाला पल्ला नीचे के साइड में लगेगा, इसमें भी गैदरिंग आएगा एक साइड, और एक साइड जिगजैग कर सकते हैं। जिगजैग तो पहले हम बाद में करेंगे, पहले गैदरिंग हमने डाल लिया है। अब इसको अटैच करेंगे नीचे वाले हिस्से में। ये देखिए, ये नीचे वाले हिस्से में इस तरह से अटैच हो जाएगा और ये ऊपर वाला हिस्सा। अब लाइनिंग को भी सेम प्रोसेस है, लाइनिंग को भी सेम गैदरिंग डाल सकते हैं। ये हमारा लाइनिंग का भी गैदरिंग। अब दोनों को एक साथ अटैच कर लेना है। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह का वीडियो मैं लेकर आते रहता हूँ। आप लोग लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि किस तरह का वीडियो आप चाहते हैं, कौन सा डिज़ाइन आप और नेक्स्ट कटिंग आप कौन ब्लाउज, लहंगा या ड्रेस कोई सा भी आप देखना चाहते हैं, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। हमने ये अटैच कर लिया है। अब नीचे वाला हिस्सा अटैच करेंगे, वो जो साढ़े चार इंच का कट जो किए थे वो उसमें गैदरिंग डाला हुआ है, उसमें ही अटैच करेंगे। ये हमने उठा लिया है। उसके बाद ये सिलना स्टिच शुरू कर दिए। इसको चारों साइड सिल लेना, उसके बाद बताएंगे आगे क्या करना है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा तभी समझ में आएगा।
ये हमारा सिलाई लग रहा है। इसी तरह का वीडियो में लेकर आते रहेंगे, नए नए डिज़ाइन आप लोगों को सिखाते रहेंगे। इसलिए चैनल पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। ये हमने अटैच कर लिया है, ये हमारा पूरा हो चुका है। नीचे का वो साढ़े चार इंच का जो कट किए थे उसमें गैदरिंग डाल करके वो अटैच हो चुका है। ये हमारा हो गया फ्रॉक। अब पट्टी जो ऊपर में शोल्डर पर अटैच होगा, जो स्लीवलेस है, दो पट्टी दोनों साइड लगेंगे, वो पट्टी हमने रेडी करना है। तो ये हमने कपड़ा कट कर लिया है, अब इसको साइड में रखेंगे। देखिए हमने रेडी कर लिया है पट्टी, अब अटैच कर रहे हैं। आपको कौन सा कटिंग सीखना है, कौन सा आप कटिंग जानना चाहते हैं, कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि हम इसी तरह का वीडियो लेकर आते रहेंगे, आप लोगों को नया नया डिजाइन सिखाते रहेंगे। ये हमारा फ्रॉक बन के रेडी हो चुका है। देखिए खड़ा हो गया पूरा, ऐसे मशीन पर रख दिए हैं, बिल्कुल फ्रॉक बन के रेडी है। आप लोग भी घर में माता एवं बहनें सिल सकती हैं घर में देख करके। कटिंग और स्टिचिंग का पूरा डिटेल है इस वीडियो में, इसलिए ध्यान से देखिएगा। लाइक।